हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे वैनकिन वन ग्राम इंजेक्शन के बारे में। देखिए यह जो इंजेक्शन है इसके अंदर अपन इंग्रेडिएंट्स यानी कि कंटेंट्स की बात करें तो इसके अंदर दिया गया है वैनकोमाइसिन_हाइड्रोक्लोराइड एक हज़ार एम जी। तो आज अपन बात करेंगे कि इस इंजेक्शन का उपयोग कब किया जाता है और उपयोग करने के बाद में पेशेंट को क्या क्या इसके फ़ायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो देखिए यह जो इंजेक्शन है वैनकिन, इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स दिया गया है वैनकोमाइसिन_हाइड्रोक्लोराइड, जो कि एक प्रकार से एंटीबायोटिक इंग्रेडिएंट्स है। जब पेशेंट के बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। यह जो इंजेक्शन है ओनली फॉर हॉस्पिटल में यूज में लिया जाता है, मतलब कि यदि कोई पेशेंट है हॉस्पिटल में एडमिट है और उसके सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, मतलब कि गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, तब डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। मान लीजिए यदि कोई पेशेंट है उसके अन्य किसी तरह का कोई एंटीबायोटिक इंजेक्शन चल रहा है, लेकिन उस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का पेशेंट के ऊपर कोई असर नहीं हो रहा, तब डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। अपन बात करें कि आखिरकार किस तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से पेशेंट को राहत देखने को मिलेगी, तो देखिए यदि कोई पेशेंट उसके लंग्स का इन्फेक्शन हो गया है, जिसे अपन नॉर्मली निमोनिया बोलते हैं, तो इस प्रकार के इन्फेक्शन में डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। या फिर उसके यूटीआई इन्फेक्शन हो गया हो, मतलब कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मूत्र मार्ग के अंदर इन्फेक्शन हो गया हो, तब डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। या फिर पेशेंट के स्किन या सॉफ्ट टिश्यू का इन्फेक्शन हो गया हो, मान लीजिए उसकी स्किन के अंदर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो गया हो, घाव हो गया हो, या फिर उसके घाव के अंदर बहुत अधिक पस पड़ गई हो, तो इस प्रकार की सिचुएशन में भी डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। या फिर कोई पेशेंट उसके जॉइंट्स या फिर बोन्स के अंदर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो गया हो, तब भी डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। या फिर कोई पेशेंट उसके हार्ट का इन्फेक्शन हो गया हो, मतलब कि उसके हार्ट के अंदर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो गया हो, तब डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। या फिर कोई पेशेंट उसके ब्लड के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, तो ब्लड के इन्फेक्शन को ठीक करने में भी यह जो इंजेक्शन है काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो यदि कोई पेशेंट है उसके सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, तब डॉक्टरों द्वारा यह जो इंजेक्शन है प्रिस्क्राइब किया जाता है। यह जो इंजेक्शन है हॉस्पिटल में भर्ती मरीज के ही लगाया जाता है और हॉस्पिटल में ही इस इंजेक्शन का उपयोग होता है। यह जो इंजेक्शन है आपको नॉर्मली 500 mg के अंदर भी मिल जाता है और 1000 mg के अंदर भी मिल जाता है। तो पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए इस इंजेक्शन की डोज डिसाइड की जाती है। देखिए इस इंजेक्शन को डॉक्टर से एक ट्रेंड नर्स के द्वारा ही लगवाते हैं, ताकि यदि पेशेंट को किसी तरह की कोई समस्या हो तो वह उस सिचुएशन को कंट्रोल में कर सके। और यह जो इंजेक्शन है सिर्फ हॉस्पिटल में ही उपयोग में लिया जाता है, ताकि यदि पेशेंट को किसी तरह की कोई गंभीर समस्या हो तो उस सिचुएशन को डॉक्टर्स कंट्रोल में कर सके।
अपन इसके कुछ नॉर्मली साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करें तो देखिए पेशेंट को नोजिया वोमिटिंग की जैसी समस्याएं देखने को मिल सकती है, या फिर उसके सांस फूलने जैसी समस्याएं देखने को मिल सकती है, सांस लेने में पेशेंट को डिफ़िकल्टी हो सकती है, या फिर किसी तरह की पेशेंट को एलर्जिक समस्याएं देखने को मिल सकती है, या फिर उसकी स्किन के एलर्जी देखने को मिल सकती है, या फिर उसको सांस लेने में जैसे कि एलर्जी के कारण कई बार पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है, स्किन में बहुत अधिक खुजली होने लग जाती है, या फिर पेशेंट के सिर दर्द हो सकता है। तो इस प्रकार के कुछ नॉर्मली साइड इफेक्ट पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। तो यदि पेशेंट को किसी तरह की कोई समस्या हो तो आप इस इंजेक्शन का उपयोग करवाना बंद कर दें और अपने doctor की सलाह के अनुसार ही इस इंजेक्शन का उपयोग करवाएं ताकि पेशेंट यदि किसी तरह की कोई समस्या हो तो उस सिचुएशन को doctor कंट्रोल में कर सके। यह जो इंजेक्शन है आप इसे इन्फ्यूजन की तरह दे सकते हैं, जैसे कि आप इसे इस इंजेक्शन को 100 एम एल की एन एस के अंदर डाल सकते हैं और स्लोली स्लोली पेशेंट को आईवी यह जो इंजेक्शन है दे सकते हैं, ताकि यदि पेशेंट को किसी तरह की कोई समस्या होने लगे तो आप उस ड्रिप को यानी कि उस इंजेक्शन को बंद कर दें। तो यह जो इंजेक्शन है डाइल्यूट करने के बाद में या तो आप इसे स्लो आईवी दे सकते हैं या फिर आप इसे इन्फ्यूजन की तरह यानी कि आप इस इंजेक्शन को 100 एम एल की एन एस की बोतल में डाल सकते हैं ताकि पेशेंट को धीरे धीरे यह जो इंजेक्शन है उसकी वेन के अंदर जा सके और उसको इन्फेक्शन से राहत देखने को मिल सके। तो यह जो इंजेक्शन है आपको रिजल्ट बेहतरीन देने को काम करता है और हॉस्पिटल में यह जो इंजेक्शन है इसलिए प्रिस्क्राइब किया जाता है ताकि पेशेंट को यदि किसी तरह की कोई समस्या हो तो उस सिचुएशन को doctor तुरंत कंट्रोल में कर सके। तो यदि पेशेंट को SevereBacterialInfection हो जाती है तब इसी वैनकोमाइसिन इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। तो देखिए मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है Vanking इंजेक्शन के बारे में कि कब और कैसे इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और इस इंजेक्शन का उपयोग करने के बाद में पेशेंट को क्या-क्या इसके फायदे और क्या-क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो मैंने पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो यार वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम इसी तरह का कोई अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।